Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya Silai design. फ्रेंड्स, आज हमारी बेसिक silai course का पांचवा दिन है, जो कि हमारी blouse की क्लासेस चल रही हैं। तो blouse की हमारी आज पांचवी क्लास है, तो आज के दिन हम लोग इसकी स्टिचिंग सीखेंगे blouse की। इसकी कटिंग हम लोगों ने पिछली वाली वीडियो में किया था, तो I hope आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम लोग उसी blouse की सिलाई सीखेंगे। तो देखो, वहाँ पर जो हमने हुक पट्टी निकाली थी उनको हमने साइड में रख दिया है, बैक पार्ट को भी साइड में रख देते हैं। पहले सबसे पहले हमने जो फ्रंट पार्ट कट किया था उसको ले लेंगे। तो इस तरह से ये हमने ले लिया। अब लेने के बाद इसको हम इस तरह से रखेंगे, ठीक है। सबसे पहले हमें नीचे वाला टक्स कंप्लीट करना है, तो इस तरह से इसको डबल फोल्ड में करके लेना है। ऐसे फोल्ड करने के बाद यहाँ पर हम कैसे सिलाई लगाएंगे, तो देखो इधर साइड हमारा बिल्कुल भी कपड़ा नहीं दबेगा, इस तरह से बिल्कुल तिरछा कपड़ा आएगा और इस तरह से हमारी सिलाई लगेगी। तो बस यहाँ पर हम इसी तरह से सिलाई लगा लेते हैं। तो देखो ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया है। अब हम इसको पूरा ओपन करके दिखाते हैं। तो ये हमारा एक टक्स कंप्लीट हो गया। अब जैसे हमने ये वाला टक्स कंप्लीट किया है, सेम ऐसे ही बचे हुए तीनों टक्स कंप्लीट कर लेंगे। तो तीनों टक्स में हमें सिर्फ इसी तरह से निशान लगाने हैं और ऐसे ही सिलाई लगा लेना है, ठीक है। तो आप Beginners हो तो आप हर टक्स में निशान लगा लीजिएगा और यहाँ पर डबल सिलाई लगानी है टक्स में। इस तरह से ये हमारे चारों टक्स कंप्लीट हो गए हैं। तो देखो यहाँ पर अब हम क्या बता रहे हैं आपको, यहाँ पर ये हम जो टक्स डालते हैं ना, ये साइज के अकॉर्डिंग डालते हैं। अगर जैसे ज़्यादा हैवी साइज का है तो फिर यहाँ पे हम क्या करेंगे, थोड़ी बड़ी बड़ी प्लेट डालेंगे। अगर हम बड़ी प्लेट डालेंगे तो यहाँ पर हमारी कटोरी भी बड़ी बन के तैयार होगी, ठीक है। तो इस तरह से ये हमने एक पार्ट कंप्लीट किया, सेम इसी तरह से दूसरा वाला पार्ट भी कंप्लीट कर लेंगे। तो ये दोनों पार्ट हमारे कंप्लीट हो गए हैं। अब इसके बाद यहाँ पर हम हुक पट्टी और आई पट्टी लगाएंगे। तो देखो यहाँ पर हमने हुक पट्टी और आई पट्टी को बीच से दो दो पट्टियाँ निकाली थी। सबसे पहले हम इनको ज्वाइंट कर लेंगे। तो इस तरह से दोनों पट्टियों को आगे से बराबर से करते हुए यहाँ पर हमने सिलाई लगा ली है। ये हमारी पट्टियाँ दोनों जुड़ चुकी हैं। तो देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं बटन वाला blouse बना रही हूँ। तो बटन वाला blouse बनाने के लिए हमको अपने राइट हैंड की तरफ घटवा पट्टी लगानी है और लेफ़्ट हैंड की तरफ हमें अपनी बढ़वा पट्टी लगानी है, यानी कि बटन वाली पट्टी लगानी है और बटन होल वाली पट्टी हमें राइट हैंड की तरफ लगानी है, ठीक है। तो समझ गए आप। जब भी मैं इसको किसी एक blouse में आपको अच्छे से एक्सप्लेन करके बता दूंगी कि हमें हुक पट्टी किधर लगानी होती है और बटन पट्टी किधर लगानी होती है। आज की इस वीडियो में बस इतना ही समझ लीजिए। अभी आप देखो इधर साइड हमें क्या लगानी है, बढ़वा पट्टी यानी कि बटन पट्टी लगानी है। तो अब हम इसको इस तरह से देखो सीधे साइड में अपनी पट्टी को रखना है, एक पैर का मार्जिन लेते हुए यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है। अब हम इसको पूरा ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद मार्जिन को हम पट्टी की साइड को ऐसे हाथ से प्रेस कर देंगे। इसके बाद आगे से फिर से इसको ऐसे प्रेस करना है और हाथ से इस तरह से फोल्ड करते हुए प्रेस कर देना है। अब हम इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे और फिर से यहाँ पर हाथ से प्रेस कर लेंगे, ठीक है। अब हम इसको सीधे साइड को मोड़ देंगे, इस तरह से पलट लेंगे। अब सीधे साइड को पलटने के बाद यहाँ पर हम ऊपर से सिलाई लगा देंगे। तो इस तरह से ये हमारी बटन पट्टी कंप्लीट हो जाएगी। ये हमारी बटन पट्टी कंप्लीट हो गई। अब हम बटन होल पट्टी बना लेते हैं। तो यहाँ पर हमको एक पैर का मार्जिन लेते हुए इस तरह से सिलाई लगानी है, सीधे साइड में ही पट्टियों को रखना है। अब हम इसको पूरा ओपन कर लेंगे। जो हमारा मार्जिन है इसको हम पट्टी की साइड को फोल्ड करेंगे और यहाँ पर मार्जिन को पट्टी की साइड फोल्ड करते हुए यहाँ सिलाई लगा लेनी है। अब हम इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे, ये पट्टी हमारी पूरी अंदर की साइड को फोल्ड हो जाएगी। फिर से अंदर को पूरी फोल्ड कर देंगे जितनी भी पट्टी हमने लगाई थी। लेकिन हमारी बटन पट्टी क्या थी, उसको हमने हाफ इंच या फिर एक इंच बढ़ा के आगे की साइड लेना होता है। अब हम यहाँ पर बड़ी बखिया से सिलाई लगाएंगे क्योंकि ये सिलाई हमें तोड़नी होती है, यहाँ पे बाद में हमें तुरपाई करनी होती है। अब ये हमारी बटन पट्टी और बटन होल पट्टी कंप्लीट हो गई हैं। अब इस तरह से ये हमारा फ्रंट पार्ट कंप्लीट हुआ है। अब हम क्या करेंगे, बटन होल पट्टी को इस तरह से बटन पट्टी के ऊपर रखेंगे और यहाँ पर बड़ी बखिया से सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरह से ये हमारा फ्रंट पार्ट जुड़ जाएगा। इसको बाद में हम खोल देंगे, लेकिन अभी हमने जोड़ दिया है। अब हम अपना ले लेंगे बैक पार्ट। तो बैक पार्ट में सबसे पहले हमें डॉट कंप्लीट करने हैं, ठीक है। ये जो हमारे डॉट है उल्टा साइड हमने लिया और डॉट को इस तरह से पकड़ना है और पकड़ने के बाद यहाँ पे हाथ से ऐसे हल्का सा प्रेस करना है और फिर यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस तरह से सिलाई लगाएंगे जैसे हमने डॉट में लगाया है फ्रंट पार्ट में। तो बस यहाँ पर भी हमें डबल सिलाई लगा लेनी है। तो इस तरह से ये हमारा डॉट कंप्लीट हो गया। सेम इसी तरह से दूसरे साइड भी हमें कंप्लीट कर लेना है इस तरह से। अब देखो ये हमारा बैक पार्ट भी कंप्लीट हो गया है। अब हम इसको सीधा साइड को लेके रखेंगे इस तरह से। ये हमने इसको सीधा साइड ऊपर की साइड को रखा, ठीक है। और जो हमने फ्रंट पार्ट तैयार करके रखा है उसको भी ले लेंगे। तो इस तरह से इसको रखेंगे, यानी कि दोनों का सीधा साइड अंदर की साइड को रहेगा और उल्टा साइड बाहर की साइड को रहेगा दोनों का, ठीक है। अब हम यहाँ पर इनके शोल्डर जोड़ लेंगे दोनों के इस तरह से बिल्कुल बराबर से मिलाते हुए। यहाँ पर हमें हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगाना है। तो देखो यहाँ पर कैसे सिलाई लगाना है, इस तरह से इतना कपड़ा ऊपर की साइड छोड़ना है और यहीं पर हमें सिलाई लगा देनी है। तो बस यहाँ पर हम सिलाई लगा लेते हैं। ये हमारी सिलाई लग चुकी है। सेम इसी तरह से दोनों हमने शोल्डर जोड़ लिया है। अब शोल्डर जोड़ने के बाद कपड़े को बराबर से रखना है। यहाँ पर हम अपनी नाप डालेंगे फिटिंग वाली। तो देखो यहाँ पर हमने जब नाप लिया था blouse का तो हमारा बत्तीस इंच का सीना था। तो यहाँ पर हमारा इसको अब हम दूसरा भाग करके लेंगे तो सोलह आएगा। और देखो इसका जो सोलह इंच आया है इसका हम बिल्कुल सेंटर बिल्कुल सेंटर पे रखेंगे और इसके बाद यहाँ पर हम नाप डालेंगे। तो इस तरह से ये हमने बिल्कुल सेंटर पर आठ इंच रखा हुआ है, देख सकते हो आप। इसके बाद इधर साइड हमें सोलह इंच पर निशान लगा लेना है दोनों साइड। अब सेम ऐसे ही कमर का भी निशान लगाएंगे।
तो देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारी कमर थी 26 इंच, तो 26 का हम आधा करके लेंगे तो 13 इंच आएगा। अब 13 का हम बिल्कुल सेंटर पर बिल्कुल सेंटर रखेंगे और फिर इस तरह से निशान लगाने के बाद यहाँ पर हमने सीधी लाइन खींच लिया है। तो देखो जो पहले हमने फिटिंग डाली थी तो वो उसके बाहर से जो आई है क्योंकि हमने प्लेट डाल लिया है। अब जो हमारी लाइन बाहर की साइड से आई है उसी के ऊपर हमें सिलाई लगा लेना है। तो डबल सिलाई यहाँ पर ज़रूर चला देना है। इसके बाद क्या करेंगे, जो हमारा फ्रंट पार्ट थोड़ा सा ऊपर नीचे उसको हम बराबर से काट कट कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर जो बैक पार्ट है इसको हम इस तरह से फोल्ड करेंगे। अब फोल्ड करने के बाद यहाँ पर हम सिलाई लगा देंगे तो इससे क्या होगा, हमारे धागे भी नहीं निकलेंगे और blouse में अच्छी फिनिशिंग आएगी। अब सेम इसी तरह से दूसरे साइड भी हमें कंप्लीट कर लेना है। तो ये हमारी फिटिंग कंप्लीट हो चली है। अब इसके बाद नीचे का हम बॉटम फोल्ड करेंगे अंदर की साइड को, तो क्या करेंगे, इसको नीचे से ऐसे कट कर देंगे। कट करने के बाद यहाँ पर जो हमने बीच से सिलाई डाली थी उसे हम खोल देंगे। खोलने के बाद इसको हमने पूरा ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद देखो नीचे का जो हम फोल्ड करते हैं तो ये जो हमारा मार्जिन वाला कपड़ा होता है इसको हम दोनों को फ्रंट पार्ट की साइड को रखते हैं, ठीक है। अब फ्रंट पार्ट की साइड को रखते हुए इसको हम इस तरह से नीचे से पहले एक बार फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद फिर से इसको हम इस तरह से फोल्ड कर देंगे, यानी कि यहाँ पे हमारा सिर्फ एक इंच का कपड़ा ही फोल्ड होना चाहिए। तो बस इस तरह से ही इसको हमको फोल्ड करते हुए बड़े बखिया से सिलाई लगाना है, क्योंकि बाद में हमें इसमें तुरपाई करनी होगी। तो ये सिलाई हम खोल देंगे। तो इस तरह से ये हमारा बॉटम नीचे का फोल्ड हो चुका है। अब देखो यहाँ पर हम अपनी पाइपिंग लगाएंगे। तो पाइपिंग लगाने के लिए यहाँ पर मैंने अलग कलर से कपड़ा लिया हुआ था, जब मैंने कटिंग किया था तो मैंने आपको बताया था। तो चलो अब यहाँ पर हम पाइपिंग का कपड़ा कट कर लेते हैं। तो देखो यहाँ पर मैंने रेड कलर का कपड़ा लिया हुआ है, इस कपड़े की मैं पाइपिंग लगाऊंगी। लेकिन अगर आपको सेम कलर का लगाना है तो जो भी आपके blouse में से कपड़ा बचा है वहीं से आपको इस तरह से और एक पट्टी निकालनी है, ठीक है। तो ये मैं यहाँ से इतना ही कपड़ा इधर का यूज़ करूँगी, इधर का कपड़ा मैं बचा के रखूँगी। तो इसलिए इतने ही कपड़े में हमको इस तरह से और में पट्टी निकालनी है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें दो पट्टियों की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि छोटी पट्टी होंगी तो यहाँ पर हमें दो पट्टी चाहिए। तो इस तरह से पटरी रख के पटरी के बराबर से हमने निशान लगाया है। तो देखो ये हमारा डेढ़ इंच का कपड़ा कट होगा। डेढ़ इंच की हमको पट, पट्टी जो लेनी होती है ये डेढ़ इंच की लेनी है। इस तरह से ये हमने डेढ़ इंच के पर निशान लगाते हुए इसको हमने औरेब में ही कट कर लिया है। अब इतना कट करने के बाद देखो हमें पट्टियों को इसी तरह से औरेब में जोड़ना भी है, इनको हम सीधी नहीं करेंगे, जैसे ये हमारी औरेब में है औरेब में ही हम इनको जोड़ेंगे। तो इस तरह से इनको हमने रखा, रखने के बाद इस तरह से इनको हम पकड़ेंगे। पकड़ने के बाद यहाँ पर हम बिल्कुल एक पैर का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगाएंगे। तो देखो यहाँ पर हमें सिलाई कितना लेना है वो मैं आपको दिखा देती हूँ चौक से निशान लगा के। ये देखो यहाँ पर सिर्फ इतना ही कपड़ा दबाएंगे, बहुत ज़्यादा कपड़ा नहीं दबाएंगे। ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा दिया।
अब हम इसको पूरा ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद देखो जो हमने मार्जिन है ना वो अंदर की साइड को फोल्ड होना चाहिए, ठीक है। अंदर की साइड को फोल्ड करते हुए इसको हमने इस तरह से पकड़ा, तो इसको हमने डबल फोल्ड में किया और आगे से इसको हमें कट कर देना है, तो सीधा कर लेना है, ठीक है। ये हमने इसको सीधा कर लिया। अब इसके बाद जो हमारी पट्टी है इसको हम अंदर की साइड को ऐसे फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद फिर से ऐसे फोल्ड कर लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारी पट्टी कंप्लीट हो चली है पाइपिंग लगाने के लिए। अब हम क्या करेंगे, अपने गले को पूरा ओपन करके इस तरह से रखेंगे। तो ये हमने इसको ऐसे रखा, तो सीधे साइड में हमको रखना है blouse को, और सीधे साइड blouse के सीधे साइड में हम अपनी पट्टी को इस तरह से रखेंगे। रखने के बाद यहाँ पर बिल्कुल एक पैर का मार्जिन लेते हुए पूरी पट्टी को अपने गले पे लगा लेंगे। तो देखो यहाँ पर हम अपनी पट्टी को जितना ही खींच के लगाएंगे उतनी ही अच्छी हमारी यहाँ पाइपिंग आएगी। तो हमको कपड़े को, blouse वाले कपड़े को बिल्कुल नहीं खींचना है, लेकिन हम अपनी पट्टी को खींच के लगाएंगे। और रेब में है तो ये हमारी पट्टी ज़्यादा अच्छे से खींचेगी। अब इस तरह से ये हमारी पूरी पट्टी लग चुकी है पूरे गले में। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, जो भी जहाँ पे भी हमारा कपड़ा एक्स्ट्रा होगा, मोटा होगा, वहाँ पे हमने कट कर दिया है। अब कट करने के बाद जो हमारा मार्जिन है उसको हम पट्टी की साइड को फोल्ड करेंगे और यहाँ पर एक रोल बनाएंगे, यानी कि एक पाइपिंग बनाने बनाएंगे। इस तरह से रोल बना लिया। अब ये रोल बनाने के बाद देखो हमारा नीचे की साइड बिल्कुल भी मार्जिन बाहर की तरफ को नहीं होना चाहिए। अब हम यहाँ पर ऊपर से सिलाई लगाएंगे, तो इस तरह से हमें यहाँ पे पूरे पाइपिंग में सिलाई लगा लेनी है। तो अच्छे से हमें यहाँ पर अंदर की साइड को मार्जिन करते हुए यहाँ पर हमें अपने पाइपिंग को कंप्लीट कर लेना है। तो ये हमारी पूरी पाइपिंग कितनी फिनिशिंग के साथ में कंप्लीट हो गई है, आप देख सकते हो कितनी अच्छी पाइपिंग हमारी तैयार हुई है। तो देखो बैक जो उल्टा साइड है उधर भी हमारा बिल्कुल भी मार्जिन निकला हुआ नहीं है, पूरा मार्जिन अंदर के साइड हमने फोल्ड करके सिलाई लगाया हुआ है। तो ये हमारा पूरा blouse कंप्लीट हो चला है, सिर्फ यहाँ पे हमारी स्लीव्स बची हुई है। तो जैसे कि मैंने आपको स्लीव्स की अभी ना ही थ्योरी बताई है और ना ही इसका पेपर में कटिंग बताया है, ना स्लीव्स की कटिंग बताई है अपने इस बेसिक कोर्स के अंदर। तो हम लोग पहले उसकी थ्योरी नोट करेंगे, पेपर में कटिंग सीखेंगे, उसके बाद कपड़े में कटिंग करेंगे और फिर blouse में जोड़ना सीखेंगे। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम लोग स्लीव्स की थ्योरी नोट करेंगे। तो फ्रेंड्स अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया है, जहाँ पे भी समझ में नहीं आया है आप मुझसे कमेंट करके पूछ लेना। पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।